जय Hind friends, welcome to my OPC YouTube channel study material A to Z MH Ahmednagar group C recruitment 2022। दोस्तों बड़ी अपडेट आ रही है यहाँ पे आपके, जो कि अहमदनगर हाल फिलहाल में अहमदनगर के द्वारा एक recruitment आपका निकाला गया था दोस्तों, जो कि आपका 41 Vacancy आपकी निकाली गई थी, लेकिन एक नया recruitment आपके लिए निकाल के आ रहा है जिसमें आपके दोस्तों अलग-अलग पोस्टें हैं, नई Vacancy है और आपका Offline Form रहने वाला है। अगर आप 10वीं पास किए हुए हैं तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और ऑल इंडिया के महिला एंड पुरुष दोनों कैंडिडेट भर्ती के लिए अप्लीकेबल रहेंगे। पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। दोस्तों कोई भी भर्ती होती है सबसे पहले आपको चैनल पे अपडेट कर दी जाती है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके रख लीजिएगा। सो गाइज ये हमारा टेलीग्राम चैनल है जहां पे आपको भर्ती के Notification, Offline Form सारी जानकारी यहां पे आपको लगातार अपडेट कर दी जाती है। आपका चाहे वो रिजल्ट हो, Notification हो और चाहे वो इसके Application Form की बात हो, ऑफलाइन जो भी फॉर्म होते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आप जो सिंपली ओपन करेंगे तो आपके लिए डाउट ग्रुप भी बना हुआ है, तो आप डाउट ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें आपस में डिस्कस कर सकते हैं। सो गाइज इसका लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने प्रोवाइड करवा दिया है, तो आप आकर जो टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा। सो गाइज ये आपका ऑफिशियल Notification है जो कि जारी कर दिया है। Direct recruitment civilian group C recruitment यहाँ पे अहमदनगर के द्वारा, और इसमें आपको एप्लीकेशन जो भरने का जो टाइम ड्यूरेशन दिया गया है ये दोस्तों आपको 45 डेज का टाइम दिया जाएगा। एप्लीकेशन कब से स्टार्ट होंगे उसके बारे में भी डिस्कस कर लिया जाएगा। सो गाइज ये आपका यहाँ पे, अ, ऑर्डर रहने वाला है, यानी ये एड्रेस रहने वाला है जिसमें यहाँ पे आपको भेजना होगा। Military Hospital Ahmednagar की recruitment है जिसमें आपको Cook की पोस्ट देखने को मिलेगी। दोस्तों यहाँ पे टोटल 10 पोस्ट इनवाइट की गई हैं। आपके यूआर की टोटल 8 पोस्ट हैं, एससी की भी यहाँ पे बिल्कुल भी कोई भी पोस्ट नहीं है, एसटी की भी कोई पोस्ट नहीं है, तो आप अप्लाई बिल्कुल भी मत कर लेना Cook के लिए। और ओबीसी के जो कैंडिडेट है उनके लिए 2 Vacancy ईएसएम के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं। लेवल 2 आपका यहाँ पे रहने वाला है। और दोस्तों इसमें Ward Sahayika जिसमें महिला भी आवेदन कर पाएंगी, जिसमें आपके 57 Vacancy आपकी इनवाइट की गई है। उसके बाद यूआर की 20 Vacancy है, एससी की आपकी 12 Vacancy है, एसटी की 1 Vacancy है, ओबीसी की यहाँ पे 12 Vacancy, ईडब्ल्यूएस की 12 Vacancy है। एज की अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों आपका एज रहेगा 18 से 25 साल तक आप जो इसमें आवेदन कर पाएंगे।
यहाँ पे दोस्तों आपको एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। S C S T candidate को यहाँ पे पाँच साल का एज रिलैक्सेशन रहेगा। ओबीसी के जो कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पे जो कि दोस्तों आपका तीन साल का रहेगा। पीएच वाले जो कैंडिडेट हैं उन्हें दस साल का। सो गाइज अब हम बात कर लेते हैं आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका दसवीं पास अगर हैं तो आप कुक के लिए अप्लाई कर पाएंगे और Ward Sahayika के लिए भी आपका यहाँ पे दसवीं पास है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। इस Ward Sahayika में महिला और पुरुष दोनों यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपके लिए दोस्तों नया recruitment है, पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। आगे आपका क्या-क्या होने वाला है वो भी हम डिस्कस पूरी तरह से कंप्लीट डिस्कस करेंगे। syllabus आपका क्या रहेगा तो कंप्लीट वीडियो को देख लीजिए। Application form कब से स्टार्ट होंगे उसके बारे में भी डिस्कस कर लिया जाएगा। तो दोस्तों पूरा कंप्लीट वीडियो देख लीजिए। सो गाइज यहाँ पे आपकी एक डिटेल दी गई है जिसमें आपके जो जनरल के अलावा जो कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पे vacancy में भी रिजर्वेशन देखने को मिलेगा। सो गाइज ये भी आपके लिए एक बड़ी खबर है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपके लिए इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन दी गए हैं, उसको भी हम डिस्कस करें तो आपका यहाँ पे टोटल दोस्तों ये आपके यहाँ पे सौ रुपये का आपका पोस्टल जो स्टाम्प है वो लगने वाला है। किस प्रकार से पोस्टल स्टाम्प को तैयार करना है ये आपको जब मैं Application form जो है आपको भर के बताऊंगा तब आपको पूरी डिटेल दूंगा कि आप जो किस प्रकार से यहाँ पे इसमें जो सौ रुपये का जो पोस्टल ऑर्डर है वो कहाँ पे भेजना है, कैसे आपको करना है, तो ये आपको है। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों आपके नेक्स्ट और Application form आपका किस प्रकार का रहेगा वो भी मैं आपको साथ में ही दिखा दूंगा। सो गाइज यहाँ पे डॉक्यूमेंट का आपको यहाँ पे डिस्कस किया गया है कि आप जो birthday certificate, domicile certificate, national certificate और ये आपकी जो कि दोस्तों दी गई है Notification के अंदर और अप्लीकेशन फॉर द पोस्ट ये आपको एप्लीकेशन है। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों आपके Application form जो किस प्रकार का है। सो गाइज आपको एनवेलप कितने भेजने हैं, कैसे भेजने हैं, ये जब हम Application form का जब मैं वीडियो लेके आऊँगा जिसमें आपको मैं कंप्लीट प्रोसेस आपको बता दूंगा कि आपको कितना फ़ोटो भेजना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको प्रोवाइड करवाने हैं और आपके यहाँ पे जो है क्या-क्या आपका लगने वाला है और पोस्टल स्टाम्प है जो किस प्रकार से आपको भरना है। तो इसका टेंशन मत लीजिएगा। आपका लैंग्वेज जो है आप जो फॉर्म को हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में आप जो इसको फिलअप कर पाएंगे, जिसमें आपको कोई दिक्कत वाला सीन यहाँ पे होने वाला नहीं है। सो गाइस सबसे पहला काम ही आपका रिटन एग्जाम होगा। रिटन एग्जाम में आपको जो कि रिटन एग्जाम होगा, रिटन एग्जाम के बाद आपका स्किल टेस्ट अर्थात जो ट्रेड टेस्ट है वो होगा, यानी आपके जो Cook और Ward Sahayika इसमें यहाँ पे recruitment है उसमें आपकी सभी प्रोसेस होगी। अदर जो कैंडिडेट है उनके लिए यहाँ पे सात दिन का यहाँ पे दोस्तों टाइम ड्यूरेशन भी दिया गया है, आप इसको चेक करेंगे। Notification आपको मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा दूंगा।
syllabus दोस्तों बिल्कुल एक्यूरेसी एकदम बिल्कुल आपका जो हूबहू जो सिलेबस इंडियन आर्मी का जो रहता है ग्रुप सी का, वही सिलेबस देखने को मिलता है। और इसीलिए आपको हमेशा सजेस्ट किया जाता है कि बार बार आप जो ग्रुप सी का पेपर दीजिए, कोई भी भर्ती होती है आप अप्लाई कीजिए। इनको अगर अप्लाई करते हैं दोस्तों तो आपको ज़रूर डेफिनेटली इसका जो फ़ायदा होगा और आप एक दिन ग्रुप सी को ज़रूर ज्वाइन कर लोगे। और ऐसा ही दोस्तों मैंने जब ज्वाइनिंग वाले जो कैंडिडेट थे उनसे आपको रिव्यू करवाया था तो उनका भी यही आपका कहना था। तो ये आपका सिलेबस रहने वाला है जिसमें दो घंटे का आपका टाइम ड्यूरेशन है। अब हम फॉर्म को देख लेते हैं। सो गाइस ये आपका Application Form रहने वाला है। क्या यही Application Form रहेगा? बिल्कुल Application Form तो वही रहेगा, लेकिन दोस्तों इस Application Form को थोड़ा बहुत जो डिजाइन कर सकते हैं, या फिर आपकी जो इंडियन आर्मी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है एन आई सी डॉट, तो उस पर भी आपको Application Form देखने को मिल जाएगा। तो इसकी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आपको जब एकदम ऑथेंटिक आपका जो है दोस्तों आपका जो रियल वाला जो Application Form है यानी आपका प्रिंटेड वो आ जाएगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे इसको भी फॉरवर्ड कर दूंगा। अब हम बात कर लेते हैं एप्लीकेशन स्टार्ट की। तो दोस्तों आपका एप्लीकेशन स्टार्ट जो है यहाँ पे 5 मार्च को स्टार्ट हो जाएगा। अगर एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में दोस्तों एक्सेप्टेड है कि आपका जो आ जाए, क्योंकि पिछली बार जो आपका Military Hospital जो चेन्नई वाली Vacancy थी उसका भी नहीं आया था। तो जब भी एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में आते ही स्टार्ट हो जाएगा। लास्ट डेट आपका 45 डेज का दोस्तों यहाँ पे टाइम ड्यूरेशन दिया गया है। यहाँ पे एक बार जो स्क्रॉली देख लेते हैं, ये आपका यहाँ पे दोस्तों एप्लीकेशन फ़ी रहने वाला है। एज लिमिट ऑलरेडी बता चुका हूँ। जॉब लोकेशन ऑल इंडिया रहने वाला है। 67 Vacancy है और इसमें यहाँ पे दोस्तों आपके Cook की Vacancy है। और उसके बाद यहाँ पे आपके डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों, ये आपका syllabus रहने वाला है और ये आपकी यहाँ पे दोस्तों अलग-अलग कैटेगरी वाइज Vacancy है। और आपको ये डॉक्यूमेंट दोस्तों चाहिएगा जिसमें आप जो यहाँ पे डॉक्यूमेंट देख पा रहे होंगे, कास्ट सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट ये जो यहाँ पे भेजना होगा। तो पूरी डिटेल लेकर आऊँगा दोस्तों, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। सो गाइज उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद।